हेलो बच्चों, आज हम लोग Mole Concept में Significant Digits या Significant Figures का स्टडी करने जा रहे हैं। जैसा कि पिछले क्लास में मैंने बताया था, ये जो टॉपिक हम लोग पढ़ने जा रहे हैं बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये हम लोग का सिलेबस में बोला जाए तो फिजिक्स में भी पढ़ना होता है और CHEMISTRY में भी पढ़ना होता है। CHEMISTRY में ये टॉपिक हम लोग फर्स्ट चैप्टर Mole Concept में ही पढ़ते हैं और फिजिक्स में ये लास्ट में आएगा, बाद में आएगा। एरर एंड मेजरमेंट में ये टॉपिक फिजिक्स में भी मिलेगा। चलिए तो हम लोग इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। Significant Figures होता क्या है, ये क्यों दिया गया है, समझते हैं चीज़ों को। तो जब लेबोरेटरी में हम लोग कोई भी साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट करते हैं, एक्सेप्ट काउंटिंग, काउंटिंग करने की बात अगर छोड़ दी जाए तो जितने भी साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट होते हैं उन सब में जो रीडिंग हम नोट करते हैं उसमें कुछ ना कुछ अनसर्टेनिटी होती है। फॉर एग्जाम्पल, किसी भी साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट की बात की जाए, जैसे लेंथ का मेजरमेंट या बोला जाए वेट का मेजरमेंट या वोल्टेज का रीडिंग हम लोग नोट कर रहे हैं, करंट का रीडिंग नोट कर रहे हैं, किसी भी तरीके का, in every scientific experiment there is some degree of uncertainty in measurement. तो रीडिंग में जो रीडिंग नोट करते हैं उसमें कुछ न कुछ अनसर्टेनिटी या एरर होता ही होता है। इसके लिए मेनली दो फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। पहला फैक्टर इंस्ट्रूमेंट का लिमिटेशंस। जैसे मान लिया जाए कि कोई इंस्ट्रूमेंट की बात करें, वे करने का मशीन है ना, तो वेट मेजर करने का जो इंस्ट्रूमेंट है, दुनिया में ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट बना हुआ है ही नहीं कि जो दशमलव के बाद इनफाइनाइट अंक तक वो रीडिंग को क्या कर ले, नोट कर ले। तो हम लोग किसी भी इंस्ट्रूमेंट की बात करें, कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट बना हुआ है ही नहीं कि जो दशमलव के बाद डेसिमल पॉइंट के बाद इनफाइनाइट अंक तक, इनफाइनाइट ज़ीरो तक वो रीडिंग को क्या कर सके, नोट कर सके। तो हम लोग जब भी कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं तो उस रीडिंग में जो एरर आते हैं, जो अनसर्टेनिटी आते हैं, उसके मेनली दो रीज़न होते हैं। एक रीज़न इंस्ट्रूमेंट का लिमिटेशंस, दूसरा रीज़न जो हम लोग रीडिंग को नोट करते हैं वो हम लोग ऑब्जर्वर हो गए, तो हम लोग के स्किल और एक्यूरेसी पर भी रीडिंग क्या करती है, डिपेंड करती है। तो ऑब्जर्वर के स्किल और एक्यूरेसी पर भी ये एरर क्या करता है, डिपेंड करता है। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, In every scientific experiment there is some degree of uncertainty in measurement. और इसके मेनली दो फैक्टर्स होते हैं, ऑब्जर्वर का स्किल और एक्यूरेसी। सेकंड फैक्टर इंस्ट्रूमेंट, जो भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है उसका लिमिटेशंस। तो इसी अनसर्टेनिटी को मेजरमेंट में या रीडिंग में जो अनसर्टेनिटी है उसी को एक्सप्लेन करने के लिए साइंटिस्ट लोगों ने ये टर्म दिया है, Significant Figures या डिजिट्स, ठीक है ना। तो Significant Figures या डिजिट्स में सारे सर्टेन डिजिट्स तो होते ही होते हैं, साथ में एक लास्ट डिजिट, एक लास्ट जो डिजिट होता है वो डाउटफुल डिजिट होता है। तो significant figures includes all certain digits plus one last digit is doubtful digit. तो जैसा कि हमने अब बताया था, आते हैं अब हम लोग पढ़ते हैं सेंटेंस को। There is always some degree of uncertainty, कुछ ना कुछ अनसर्टेनिटी होगा ही। इन एवरी साइंटिफिक मेजरमेंट, प्रत्येक साइंटिफिक मेजरमेंट में कुछ ना कुछ अनसर्टेनिटी मिलता ही मिलता है, एक्सेप्ट इन काउंटिंग, काउंटिंग वाले एक्सपेरिमेंट को छोड़कर। तो उसके बारे में, काउंटिंग के बारे में भी हम लोग डिटेल से अभी आएंगे, समझेंगे चीज़ों को, ठीक है ना। The uncertainty in measurement is mainly due to two factors. ये अनसर्टेनिटी मेनली दो फैक्टर्स के कारण से है। पहला कौन सा? Skill and accuracy of observer. दूसरा limitations of the measuring instrument, measuring instrument का लिमिटेशंस। तो हम लोग इन दोनों पॉइंट को थोड़ा डिटेल में समझते हैं कि मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के लिमिटेशंस और ऑब्जर्वर के स्किल ऑफ एक्यूरेसी पर ये एरर कैसे डिपेंड करता है। सबसे पहले हम लोग समझते हैं skill and accuracy of observer. एक सिंपल सा एक्सपेरिमेंट हम लोग करें, और ये जो एक्सपेरिमेंट अभी हम लोग करने जा रहे हैं इस टॉपिक को फिल करने के लिए आप लोग घर बैठे भी ये एक्सपेरिमेंट खुद से करें और थोड़ा चीज़ों को चिंतन करें, ठीक है ना, थोड़ा सा थिंकिंग करें, ये तुरंत दोनों पॉइंट समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। बोर्ड पर एक लाइन ऐसे खींच दिया गया और हमें स्केल से इस लाइन के लेंथ का मेजरमेंट करना है, ठीक है ना। तो इस लाइन के लेंथ का जब मेजरमेंट करेंगे तो स्केल का जीरो वाला रीडिंग यहाँ पर रखेंगे, ठीक है ना, और यहाँ से ऐसे देखते हुए चलेंगे कि ये कहाँ पर आ रहा है, ठीक है ना।
तो अब हम लोग की यहाँ पर ऑब्जर्वर के स्किल कैसे काम करता है, तो कोई भी रीडिंग जब हम लोग नोट करते हैं तो उस रीडिंग के पॉइंट को दोनों आई के बिल्कुल ठीक बीच में रखते हैं, ठीक है ना, ठीक बीच में। अगर मान लीजिए कि इस पेन का लेंथ मेजर किया जाए, ठीक है ना, और थोड़ा इधर टिल्ट कर दे अपने आप को, चेहरे को इधर कर दे या चेहरे को थोड़ा इधर कर दे, तो रीडिंग में स्लाइड क्या आता है, डिफरेंस आता है। तो अगर हमें ज़ीरो वाला पॉइंट यहाँ पर रखा गया है, स्केल का ज़ीरो यहाँ पर रखा गया है, इसका रीडिंग नोट करना था इस साइड का, तो यहाँ से स्टार्ट किए, ये वाला, ये वाला हम लोग का ज़ीरो, ठीक है ना, और ये बिल्कुल इधर नहीं रखना होगा या इधर नहीं रखना होगा, ये बिल्कुल ठीक दोनों आई के ठीक बीच में रखना होगा, जिससे कि हम लोग के रीडिंग में एक्यूरेसी ज़्यादा से ज़्यादा आ जाए। तो ये जो दोनों आई के ठीक बीच में रखना है, ये ऑब्जर्वर के स्किल पर डिपेंड कर रहा है, ठीक है ना। तो इसमें भी कुछ ना कुछ एरर आता ही आता है, पर्सन टू पर्सन ये एक्यूरेसी या ऑब्जर्वर का स्किल क्या करेगा, चेंज करेगा। तो एक रीजन तो ये है कि जब या थर्मामीटर से मान लीजिए कि हमें फीवर हुआ, ठीक है ना, तो थर्मामीटर से रीडिंग नोट करना है, पारा यहाँ पर दिखा रहा है, रीडिंग यहाँ पर है, तो ये नहीं कि ऊपर करेंगे या ऐसे नीचे कर देंगे, ठीक है ना। थर्मामीटर का रीडिंग में एक्यूरेसी ज़्यादा से ज़्यादा हो तो हम लोग थर्मामीटर को बिल्कुल ठीक ऐसे सामने, दोनों आंखों ठीक सामने ऐसे लेकर आएंगे, ऊपर कर दिए नीचे कर दिए, रीडिंग में थोड़ा सा स्लाइड क्या आएगा, हम लोग का डिफरेंस आएगा। तो ये अलग अलग पर्सन टू पर्सन ये स्किल या एक्यूरेसी क्या करता है, वेरी करता है, ठीक है ना। तो एक तो रीज़न ये होता है जो मेजरमेंट हम लोग लेते हैं उसमें जो अनसर्टेनिटी आ रहा है, ऑब्जर्वर का स्किल। दूसरा, कोई भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है उसका लिमिटेशंस। तो दुनिया में कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट बना हुआ है ही नहीं जो दशमलव के बाद इनफाइनाइट अंक तक के रीडिंग को क्या करे, नोट करे। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग वे करने का कोई मशीन ले लेते हैं, ठीक है ना, तो कुछ अच्छे मशीन दशमलव के बाद तीन डिजिट तक का आंसर देते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे हो गए तो चार डिजिट, पाँच डिजिट, छः डिजिट तक का आंसर देंगे। लेकिन ऐसा कोई मशीन बना हुआ ही नहीं है जो किसी भी ऑब्जेक्ट के वजन को दशमलव के बाद इनफाइनाइट अंक तक क्या कर सके, वे कर सके, मेजर कर सके। तो दूसरा रीज़न हम लोग का ये है। चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं। तो इन्हीं अनसर्टेनिटी को एक्सप्लेन करने के लिए साइंटिस्ट लोगों ने टर्म कौन सा दिया, Significant Figures. तो Significant Figures में सारे सर्टेन digits तो होंगे ही होंगे, साथ में एक डाउटफुल डिजिट भी होता है। लास्ट वाला जो डिजिट होता है हम लोग का डाउटफुल डिजिट कहलाता है।
नेक्स्ट हम लोग आते हैं to indicate uncertainty in measurement. Measurement में अनसर्टेनिटी को इंडिकेट करने के लिए scientist use the term significant figures. तो जैसा कि मैंने अभी बोला था, जो भी रीडिंग में या जो भी मेजरमेंट में अनसर्टेनिटी है उसी को बताने के लिए साइंटिस्ट कौन सा टर्म यूज कर रहे हैं, तो significant figures. The significant figures in a number are all certain digits plus one doubtful digits. तो इसमें सारे के सारे सर्टेन डिजिट्स तो होते ही है, प्लस एक डिजिट डाउटफुल होता है, कौन सा, तो last digit is doubtful, last वाला डिजिट डाउटफुल होता है। तो जब भी हम लोग कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं उसमें जो रीडिंग नोट किए तो उसमें कौन से Significant Figures हैं, कौन से डिजिट्स सिग्निफिकेंट्स हैं और कौन से सिग्निफिकेंट्स नहीं हैं, ये पता करने के लिए साइंटिस्ट लोगों ने कुछ रूल्स दिए हैं। तो रूल्स को लिखने से पहले थोड़ा हम लोग रूल्स को समझें और रूल्स को थोड़ा मेमोराइज करें, ठीक है ना। तो अभी मैं रूल्स लिखूंगा नहीं, पहले रूल्स मैं पहले ऐसे ही बता दूंगा, रूल्स को पहले मेमोराइज करना, उसके बाद आगे हम लोग लिखेंगे। तो चाहे लेंथ का मेजरमेंट हो, वोल्टेज का मेजरमेंट हो, या करंट का मेजरमेंट हो, वेट का मेजरमेंट हो, चाहे जो भी साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट हम लोग करें, तो जो रीडिंग नोट करते हैं तो उस रीडिंग में जो डिजिट्स मिलेंगे वो डिजिट्स कौन-कौन से मिलेंगे, तो 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9। जितने भी साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट हम लोग किए हैं, ठीक है ना, जितने भी साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट करते हैं उसमें यही सब डिजिट्स हम लोग को मिलेंगे। तो हम लोग रूल्स पर आते हैं। साइंटिस्ट लोगों ने क्या रूल्स बताया है Significant Figures को पता करने के लिए। तो जितने भी नॉन जीरो डिजिट्स होते हैं वो सारे के सारे Significant Figures होते हैं। All non zero digits are significant figures. Significant figures को शॉर्ट में मैं यहाँ पर एस एफ कर कर लिख रहा हूँ। तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ये सब के सब Significant Figures होते हैं। तो all non zero digits are significant figures. अब बात रह गई जीरो की, कि जीरो Significant Figures होता है या नहीं होता है। तो जब भी हम लोग रीडिंग नोट करेंगे, जीरो उस रीडिंग में कहाँ कहाँ आ सकता है, तो जीरो सबसे स्टार्टिंग में भी आ सकता है, जीरो उस रीडिंग में बीच में भी पाया जा सकता है, या जीरो उस रीडिंग में लास्ट में भी पाया जा सकता है। तो कुछ एग्जाम्पल मैं यहाँ पर देता हूँ। 0.023, 2.005, 25.00 या 250, ऐसे ये चार एग्जाम्पल दिए गए हैं। पहले एग्जाम्पल में जीरो जो आया है वो स्टार्टिंग में आया है, दूसरे एग्जाम्पल में जीरो कहाँ आया हम लोग का, बीच में आया है, तीसरे एग्जाम्पल में जीरो हम लोग का लास्ट में है, और चौथे एग्जाम्पल में भी जीरो कहाँ पर है, लास्ट में है। ऐसे भी हो सकते हैं रीडिंग, ठीक है ना।
एक ही रीडिंग में कई कॉम्बिनेशन zero point zero one double zero three zero इस तरीके से। तो ये दो ज़ीरो स्टार्टिंग के हैं, ये दो ज़ीरो कहाँ आए हैं, बीच में आए हैं, और ये ज़ीरो कहाँ है हम लोग का, लास्ट में है। तो ज़ीरो का प्लेसिंग कहाँ पर है वो देखना होगा। तो रूल्स को रिपीट कर रहा है, इसको मेमोराइज कीजिए। All non zero digits are significant figures. जितने भी नॉन ज़ीरो डिजिट्स होते हैं वो सबके सब Significant Figures होते हैं। अब बाकी बात रह गई ज़ीरो की, तो ज़ीरो को याद कीजिए, ठीक है ना। अगर ज़ीरो स्टार्टिंग में आया है, शुरू में, जैसे यहाँ पर ज़ीरो शुरू में है, तो वो Significant Figures नहीं होता है। तो स्टार्टिंग वाला ज़ीरो, जो लीडिंग ज़ीरो हो, जो स्टार्टिंग में ज़ीरो आया है, वो Significant Figures नहीं होता है, ठीक है ना। जो ज़ीरो बीच में आया है, नॉन ज़ीरो डिजिट्स के बीच में, तो नॉन ज़ीरो डिजिट्स के बीच में जो ज़ीरो है वो Significant Figures होता है, ठीक है ना। तो नॉन ज़ीरो डिजिट्स के बीच में जो ज़ीरो आए हैं वो Significant Figures होते हैं। अब एंडिंग की बात करें, ठीक है ना, तो जो ज़ीरो लास्ट में आया है वो Significant Figures होता है, बशर्ते वहाँ डेसिमल पॉइंट हो। तो यहाँ और यहाँ इन दो जगह ज़ीरो लास्ट में आए हैं, ठीक है ना। तो ज़ीरो लास्ट में आया है तो वो ज़ीरो Significant Figures होगा, बशर्ते if there is decimal point. तो यहाँ दो ज़ीरो Significant Figures हैं, लेकिन यहाँ कोई डेसिमल पॉइंट नहीं है, तो ये ज़ीरो Significant Figures नहीं है, ठीक है ना। तो ज़ीरो से रिलेटेड रूल्स को मैं फिर से रिपीट करता हूँ। स्टार्टिंग वाला ज़ीरो Significant Figures होता है, सॉरी स्टार्टिंग वाला ज़ीरो Significant Figures नहीं होता है। जो ज़ीरो बीच में आया है वो Significant Figures होता है, और जो ज़ीरो लास्ट में आया है वो Significant Figures होगा, बशर्ते if there is decimal point. जैसे यहाँ पर इस एग्जाम्पल में ये ज़ीरो लास्ट में आए हैं तो और यहाँ डेसिमल पॉइंट है तो ये Significant Figures है, लेकिन ये ज़ीरो लास्ट में तो है लेकिन इसमें कोई डेसिमल पॉइंट नहीं है, तो ये Significant Figures नहीं है। तो रूल्स को हम लोग लिखते हैं। चलिए Significant Figures पता करने के रूल्स पर हम लोग आते हैं। तो दो रूल्स अभी यहाँ पर लिखे गए हैं बोर्ड पर, ठीक है ना। पहला rule, all non zero digits are significant figures. तो जितने भी नॉन जीरो डिजिट्स होते हैं सब Significant Figures होते हैं। Second rule, a zero becomes significant figures. कब? तो if it appears between two non zero digits, दो नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में आता है। तो जीरो के बारे में मैंने बताया भी था, स्टार्टिंग वाला जीरो Significant Figures नहीं होता है, बीच वाला होता है, लास्ट वाला जीरो होता है, बशर्ते उसमें डेसिमल पॉइंट हो, ठीक है ना।
तो एक एक कर कर आते हैं, ठीक है ना। All non zero digits are significant figures. तो यहाँ के एग्जाम्पल में ये भी नॉन जीरो Significant Figures होगा, नॉन जीरो ये भी होगा, ये भी होगा, तो इसमें तीन Significant Figures हैं, ठीक है ना। यहाँ आते हैं, नॉन जीरो Significant Figures होगा, ये भी नॉन जीरो Significant Figures होगा, ये भी नॉन जीरो Significant Figures होगा। तो यहाँ भी तीन नॉन जीरो DIGITS है, तो थ्री Significant Figures इसमें भी है, ठीक है। यहाँ चलते हैं, ये नॉन जीरो, ये भी नॉन जीरो, ये भी नॉन जीरो, तो यहाँ भी तीन Significant Figures हैं। तो ये एग्जाम्पल जरा देखिए, यहाँ पर डेसिमल पॉइंट नहीं है, यहाँ पर डेसिमल पॉइंट है, तो ध्यान देना है हम लोगों को, चाहे डेसिमल पॉइंट हो या ना हो, जितने भी नॉन जीरो DIGITS होते हैं वो सब क्या होते हैं, Significant Figures होते हैं, चाहे उसमें डेसिमल पॉइंट हो या ना हो। अब हम लोग सेकेंड रूल्स पर आते हैं। Five non zero digits significant figures होगा, जीरो बीच में आया है, दो नॉन जीरो के बीच में, ये भी Significant Figures होगा, और ये नॉन जीरो ये भी होगा। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में तीन Significant Figures हैं। इसकी बात करें तो five non zero significant, significant figures होगा, सिक्स नॉन जीरो ये भी होगा, जीरो बीच में आया हुआ है ये भी Significant Figures होगा, ये हम लोग का नॉन जीरो ये भी Significant Figures होगा। तो इसमें चार Significant Figures हैं, ठीक है ना। लास्ट का आंसर खुद से देने का कोशिश कीजिए, इसमें कितने Significant Figures हैं। तो हम लोग आते हैं, ये नॉन जीरो होगा, जीरो बीच में आया हुआ है ये भी होगा, ये भी जीरो बीच में आया हुआ है ये भी होगा, नॉन जीरो ये भी होगा। तो इसमें चार Significant Figures हैं। उम्मीद करते हैं ये दोनों रूल्स आप लोगों को एग्जाम्पल से अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट रूल्स पर हम लोग चलते हैं आगे। नेक्स्ट रूल पर हम लोग आते हैं। जैसा कि रूल्स मैंने बता दिया है वही स्टेटमेंट यहाँ पर लिखा हुआ है। और एक काम ये भी करना है, ये नहीं कि सिर्फ वीडियो को देखना और सुनना है। अगर टॉपिक को अच्छे से समझना चाहते हैं, समझते हैं कि नहीं आप सीरियसली पढ़ाई कर रहे हैं, तो आपको स्क्रीनशॉट लेकर या वीडियो को पॉज कर कर आपको इसका नोट्स बनाना होगा। आप जो भी टॉपिक पढ़ रहे हो, जो भी वीडियो देख रहे हो, तो हमेशा ध्यान दीजिए आप साइंस समझ रहे हैं, साइंस सीखने की कोशिश कर रहे हैं, तो वीडियो को सीखिए, समझिए, देखिए, सुनिए, लेकिन अच्छे से कोई भी टॉपिक तभी समझ में आएगा जब आप उसका स्क्रीनशॉट लेकर या वीडियो को पॉज कर कर आप उसका नोट्स बना लेते हैं। तो फिजिकल CHEMISTRY का एक नोट्स का कॉपी अलग से बनाइए और उसमें इन सारे नोट्स को लिखते चलिए, जिससे कि बार-बार आपको वीडियो बाद में देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नोट्स पलटे और नोट्स देखकर अपना सारा टॉपिक समझ गए। तो हम लोग थर्ड रूल पर आते हैं।
लीडिंग जीरोज, लीडिंग जीरोज उनको कह रहे हैं तो जीरो जो स्टार्टिंग में है, ठीक है ना। आगे भी और भी डिटेल्स है। The zeros placed to the left of the number, तो लीडिंग जीरो, लीडिंग जीरो उनको बोला जा रहा है जो किसी नंबर के लेफ्ट में रखा गया, स्टार्टिंग में रखा गया, तो स्टार्टिंग वाले जीरो को लीडिंग जीरो बोला जा रहा है। आर नेवर सिग्निफिकेंट, वो कभी भी Significant Figures नहीं होते हैं। तो ये जीरो स्टार्टिंग में है, ये Significant Figures नहीं है, नॉन जीरो होगा, नॉन जीरो होगा, ये भी नॉन जीरो होगा। तो इसमें तीन Significant Figures हैं। यहाँ बात करें लीडिंग जीरो, स्टार्टिंग वाला जीरो Significant Figures नहीं होगा, ये भी सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होगा, ये non zero, non zero significant figures होगा। तो इसमें दो Significant Figures हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाए, स्टार्टिंग वाला जीरो नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, ये हम लोग का नॉन जीरो डिजिट है, Significant Figures होगा, इसमें एक Significant Figures है। चौथा rules, trailing zeros. Trailing zeros, trailing zeros उनको बोल रहे हैं जो लास्ट में आ रहा है, नंबर के लास्ट में, ठीक है ना। तो आगे भी लिखा हुआ है ट्रेलिंग जीरो का मतलब zeros placed to the right of the number, number के राइट में या लास्ट में जो जीरो रखा गया है उसी को ट्रेलिंग जीरो कहते हैं। आर सिग्निफिकेंट, वो सिग्निफिकेंट होते हैं, provided there is decimal point. तो लास्ट में जो जीरो हम लोग का आया है वो Significant Figures होगा, बशर्ते वहां डेसिमल पॉइंट हो। If there is no decimal point, अगर कोई डेसिमल पॉइंट नहीं है, then trailing zeros are not significant. तो इसके कुछ एग्जांपल्स पर हम लोग आते हैं। 343.00, 26.0, 260, ये नॉन जीरो digits है, सिग्निफिकेंट फिगर होगा, ये भी नॉन जीरो होगा, ये भी नॉन जीरो होगा, और ये जीरो लास्ट में आया हुआ है और इसमें डेसिमल पॉइंट है, तो ये दोनों जीरो भी Significant Figures होंगे। तो इसमें पांच Significant Figures हैं, फाइव Significant Figures. अब यहाँ बात करें सेकंड एग्जाम्पल की, तो ये नॉन जीरो Significant Figures होगा, ये भी नॉन जीरो Significant Figures होगा, ये जीरो लास्ट में आया हुआ है लेकिन इसमें एक डेसिमल पॉइंट है, तो ये Significant Figures होगा। तो इसमें तीन Significant Figures हैं। यहाँ बात करें ये जो हम लोग का नंबर दिया गया इसमें कोई डेसिमल पॉइंट नहीं है, तो लास्ट वाला ज़ीरो सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होगा, ये नॉन जीरो Significant Figures होगा। तो इसमें दो नॉन जीरो, दो Significant Figures हैं, तो हमेशा ध्यान रखना। ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट, ये एग्जाम्पल हम लोग का इंपॉर्टेंट है। लास्ट वाला जीरो Significant Figures होता है, बशर्ते वहाँ डेसिमल पॉइंट हो। अगर कोई डेसिमल पॉइंट नहीं है तो लास्ट वाला जीरो Significant Figures नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट रूल पर हम लोग आते हैं। हम लोग साइंटिफिक नोटेशन की बात करें, कुछ रीडिंग हम लोग का ऐसे भी दिया हुआ रहेगा 1.32 10 की पावर 2। तो 10 के पावर में जो रीडिंग दिया हुआ है इसी को हम लोग साइंटिफिक नोटेशन कह रहे हैं। तो साइंटिफिक नोटेशन में जो Significant Figures हम लोग निकालते हैं वो इस वाले पार्ट से, 10 की पावर वाले पार्ट से नहीं निकालते हैं। साइंटिफिक नोटेशन में जो Significant Figures निकाला जाता है ये न्यूमेरिकल पार्ट से हम लोग निकालते हैं। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, साइंटिफिक नोटेशन में जो हम लोग का Significant Figures निकाला जाता है वो न्यूमेरिकल पार्ट से निकाला जाता है। तो रूल्स को पढ़ते हैं। In scientific notation the numerical portion, तो न्यूमेरिकल पोर्शन पर हमेशा फोकस करना है। साइंटिफिक नोटेशन में 10 की पावर में अगर कोई नंबर दिया हुआ है तो वहाँ पर न्यूमेरिकल पोर्शन पर फोकस करेंगे। The numerical portion gives the number of significant figures, तो न्यूमेरिकल पोर्शन से Significant Figures के बारे में पता चलेगा। दो एग्जाम्पल हैं, ये हम लोग का न्यूमेरिकल पोर्शन है, यहाँ दूसरे एग्जाम्पल भी ये हम लोग का न्यूमेरिकल पोर्शन है। तो न्यूमेरिकल पोर्शन से आते हैं Significant Figures कितने होंगे। नॉन जीरो ये होगा, ये जीरो बीच में आया हुआ है ये भी होगा, नॉन जीरो ये भी होगा और ये भी नॉन जीरो होगा। तो इसमें चार Significant Figures हैं, तो इसमें चार Significant Figures हैं। अब सेकंड एग्जाम्पल की बात करें, नॉन जीरो Significant Figures होगा, नॉन जीरो ये भी होगा, ये भी होगा, और ये जीरो लास्ट में आया हुआ है, लास्ट में आया और यहाँ एक डेसिमल पॉइंट है, तो ये भी Significant Figures होंगे। तो इसमें चार Significant Figures हैं। तो आगे अब हम लोग कुछ न्यूमेरिकल्स पर आएंगे। Significant Figures जो अभी हम लोग पढ़े हैं उसके कुछ न्यूमेरिकल्स को कर ले, लेकिन न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल्स पर जाने से पहले हम लोग अपने कॉन्सेप्ट को या साइंटिस्ट ने जो रूल्स दिए हैं उसको मेमोराइज करें। तो रूल्स को मैं रिपीट कर रहा हूँ, सारे के सारे non zero digits, all non zero digits are significant figures. अब बात आ गई जीरो की, तो जीरो अगर स्टार्टिंग में है तो कभी भी Significant Figures नहीं होता है। जीरो अगर बीच में आया हुआ है तो Significant Figures होता है, और लास्ट वाले जीरो की बात करें तो अगर लास्ट में जो जीरो है अगर उसमें डेसिमल पॉइंट है तो वो Significant Figures होगा, डेसिमल पॉइंट नहीं है तो Significant Figures नहीं होगा। और साइंटिफिक नोटेशन की बात करें तो साइंटिफिक नोटेशन में Significant Figures न्यूमेरिकल पोर्शन से हम लोग निकालते हैं। तो हम लोग आते हैं कुछ न्यूमेरिकल्स पर। दो क्वेश्चंस यहाँ पर लिखे गए हैं, हम लोग आते हैं क्वेश्चंस पर। पहले क्वेश्चन पर आते हैं, क्या बोला जा रहा है, in which of the following number, तो कौन से फॉलोइंग नंबर में ऑल जीरोज आर सिग्निफिकेंट। तो यहाँ पर पूछा क्या जा रहा है उसको मैंने अंडरलाइन कर दिया है, ऑल जीरोज आर सिग्निफिकेंट। तो ए बी सी डी चार ऑप्शन में किस में सारे के सारे जीरो जो हैं वो Significant Figures हैं, वो हम लोग को पता करना है। तो जो जीरो स्टार्टिंग में होता है वो Significant Figures नहीं होता है, बीच वाला जीरो होता है, लास्ट वाला जीरो भी होता है, बशर्ते उसमें डेसिमल पॉइंट हो। तो मैं एक एक कर कर आ रहा हूँ। ये जीरो बीच में है होगा, ये भी जीरो बीच में होगा, तो यहाँ दोनों जीरो Significant Figures हैं। यहाँ पर चले बी ऑप्शन पर, तो स्टार्टिंग वाला जीरो सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होता है, एंडिंग वाला जीरो सिग्निफिकेंट फिगर होता है, बशर्ते वहाँ डेसिमल पॉइंट हो, तो यहाँ एक डेसिमल पॉइंट है तो ये होगा। तो इसमें सारे जीरो Significant Figures हैं। इसमें बी ऑप्शन में सारे zero, all zeros are not significant, तो हम लोग का बी आंसर नहीं होगा। सी आंसर में चलें तो ये जीरो लास्ट में आया हुआ है और लास्ट में आया हुआ जीरो सिग्निफिकेंट, Significant Figures होता है, बशर्ते वहाँ डेसिमल पॉइंट होते हैं, यहाँ डेसिमल पॉइंट है तो ये जीरो भी होगा, ये जीरो भी होगा, ये जीरो भी होगा, तो यहाँ तीन के तीनों जीरो Significant Figures हैं, तो सी ऑप्शन भी होगा। डी ऑप्शन की बात करें तो यह स्टार्टिंग वाला जीरो सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होता है, लास्ट वाला जीरो होता है, बशर्ते उसमें डेसिमल पॉइंट हो, तो यहाँ एक डेसिमल पॉइंट है। तो हम लोग का यहाँ तीन जीरो तो है, तीन में से दो जीरो Significant Figures है, एक जीरो नहीं है, तो all zeros are not significant, तो डी ऑप्शन भी नहीं होगा। तो हम लोग का करेक्ट ऑप्शन कौन सा, ए और सी, वो करेक्ट ऑप्शन है। सेकंड क्वेश्चन पर आते हैं, which of the following numbers have same significant figures. तो पूछ रहा है सेम Significant Figures कहाँ होंगे, तो काउंट करते हैं हम लोग, ठीक है ना, काउंट करते हैं ए ऑप्शन में, तो स्टार्टिंग वाला जीरो नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, नॉन जीरो होगा, लास्ट वाला जीरो होगा, बशर्ते डेसिमल पॉइंट हो, तो इसमें दो सिग्निफिकेंट फिगर हैं। यहाँ चले हम लोग, तो स्टार्टिंग वाला जीरो सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होगा, नॉन जीरो होगा, ये जीरो होगा, इसमें एक डेसिमल पॉइंट है, तो इसमें भी दो सिग्निफिकेंट फिगर है। चले सी ऑप्शन में, तो ये नॉन जीरो सिग्निफिकेंट फिगर होगा, ये जीरो लास्ट में है और एक डेसिमल पॉइंट है तो सिग्निफिकेंट फिगर होगा। तो इसमें दो सिग्निफिकेंट फिगर है। इसमें बात करें हम लोग तो ये नॉन जीरो सिग्निफिकेंट फिगर होगा, ये जीरो लास्ट में है लेकिन यहाँ पर कोई डेसिमल पॉइंट नहीं है तो ये सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होगा। तो इसमें एक ही सिग्निफिकेंट फिगर है। हम लोग से पूछ रहा था which of the following numbers have same significant figures, तो दो सिग्निफिकेंट फिगर इसमें, इसमें भी दो, इसमें भी दो, तो हम लोग आंसर कौन सा है, ए, बी और सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं, select the number with same significant figures. तो फिर से हम लोग को सेलेक्ट करना है कहां पर सिग्निफिकेंट फिगर सेम होंगे। तो काउंट करते हैं, ये हम लोग का साइंटिफिक नोटेशन में दिया हुआ है। ए ऑप्शन साइंटिफिक नोटेशन में है, तो साइंटिफिक नोटेशन में सिग्निफिकेंट फिगर्स कैसे निकालते हैं, तो न्यूमेरिकल पोर्शन से। तो ये हम लोग का न्यूमेरिकल पोर्शन है, इस न्यूमेरिकल पोर्शन से सिग्निफिकेंट फिगर्स हम लोग निकालेंगे। तो ये नॉन जीरो होगा, जीरो बीच में है ये भी होगा और ये भी नॉन जीरो होगा, तो इसमें तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। तो आंसर यहाँ पर है तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स। यहाँ बात करें हम लोग तो ये स्टार्टिंग वाला जीरो नहीं होता है, नॉन जीरो होता है, नॉन जीरो होता है, तो इसमें दो सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। चलिए ये भी हम लोग का साइंटिफिक नोटेशन में दिया हुआ है, तो साइंटिफिक नोटेशन में सिग्निफिकेंट फिगर्स कहाँ से निकालते हैं, तो न्यूमेरिकल पोर्शन से। तो ये हम लोग का नॉन जीरो होगा, ये भी नॉन जीरो होगा, और ये हम लोग का जीरो लास्ट में आया हुआ है, लास्ट वाला जीरो सिग्निफिकेंट फिगर्स होता है बशर्ते उसमें डेसिमल पॉइंट हो, तो ये भी होगा। तो इसमें तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। चले हम लोग इसकी बात करें यहाँ पर, तो ये नॉन जीरो सिग्निफिकेंट फिगर होगा, ये भी नॉन जीरो, ये भी होगा, और ये जीरो लास्ट में आया हुआ है, लास्ट वाला जीरो सिग्निफिकेंट फिगर होता है बशर्ते उसमें डेसिमल पॉइंट हो, तो ये भी होगा। तो इसमें तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स, तो विथ सेम सिग्निफिकेंट फिगर्स, तो ए ऑप्शन तीन, सी ऑप्शन में भी तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स, डी में भी तीन, तो हम लोग का आंसर कौन सा, ए, सी और डी। लास्ट क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं, उसके बाद टॉपिक को हम लोग आगे बढ़ाएंगे। How many significant figures are there in each of the following, तो प्रत्येक में कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स है वो आंसर हम लोग को देना है। तो ए में चलते हैं, तो ए में ये नॉन जीरो Significant Figures होता है, सेवन ये भी नॉन जीरो होता है, तो इसमें दो Significant Figures हैं, तो एक आंसर है दो Significant Figures. चलते हैं बी ऑप्शन में हम लोग आते हैं, बी में चलें तो नॉन जीरो सिग्निफिकेंट फिगर होगा, ये जीरो बीच में आया हुआ है तो ये भी होगा और ये नॉन जीरो ये भी होगा, तो बी का आंसर है थ्री सिग्निफिकेंट फिगर। सी में चलें तो ये हम लोग का नॉन जीरो होगा, जीरो बीच में आया हुआ है ये भी होगा, नॉन जीरो नॉन जीरो होगा, तो इसमें हम लोग के चार Significant Figures. डी में तो साइंटिफिक नोटेशन में दिया हुआ है, साइंटिफिक नोटेशन में Significant Figures इस न्यूमेरिकल पोर्शन से निकालेंगे, इससे टेन की पावर सिक्स से नहीं निकालेंगे। साइंटिफिक नोटेशन के बारे में डिटेल में हम लोग आगे के क्लास में पढ़ने वाले हैं, साइंटिफिक नोटेशन कैसे लिखा जाता है उसका डिटेल भी हम लोग को मिलेगा। तो हम लोग आते हैं न्यूमेरिकल पोर्शन पर, तो इस न्यूमेरिकल पोर्शन में ये हम लोग का नॉन जीरो होगा और ये जीरो लास्ट में है और इसमें एक डेसिमल पॉइंट है तो ये भी दोनों जीरो होंगे, तो इसमें तीन Significant Figures होंगे। अब ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पाई, इसमें कितने Significant Figures होंगे क्या बता सकते हैं? सबसे पहले इसका आंसर सोचने के लिए सबसे पहले ये बताइए, क्या पाई का एग्जैक्ट वैल्यू आज तक निकाल पाया गया है? तो पाई का एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता है, तो जब इसका एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता है तो यहाँ पर पाई में infinite number of significant figures होते हैं, इसका एग्जैक्ट वैल्यू हमें पता ही नहीं है, तो infinite number of significant figures, infinite number of significant figures, तो ध्यान में रखना था इंपॉर्टेंट एग्जांपल पाई, पाई का वैल्यू एग्जैक्टली हम लोग को नहीं पता है, तो पाई में कितने Significant Figures हैं, तो इनफाइनाइट Significant Figures हैं। आज का क्लास हम लोग, आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग साइंटिफिक नोटेशन के बारे में समझेंगे, एग्जैक्ट नंबर क्या होता है, एग्जैक्ट नंबर के बारे में समझेंगे, काउंटिंग का भी कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग लेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए। आज के वीडियो में इतना ही।